एक बार फिर स्वागत है आप सबका दूसरी पारी की शुरुआत में बल्ले बाजो के सामने टागेट सेट है चलिए देखते हैं क्या वो ये चेस कर पाएंगे और ये आ रहे हैं दो अमपायर्स फील्डिंग टीम के साथ और उनी के ठीक पीछे सलामी बल्ले बाज हमें यहां अच्छा मुकाबला देखने मिल रहा है विकेट संभाल के खेलना होगा बाटिंग टीम को तेज गेन बाज को लाया जा रहा है इस छोर से चलिए सब तैयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए अपायर को कोई गुंजाइश नहीं अपना दिसिजिन देने में आपील काफी नस्दी की मामला और यह रवीव लेते हुए जार दार पील नस्दी की मामला और यह रवीव लेते हुए बाद चेकिंग्पर रनोपोल प्रेड दिवरी न कोलम ё़ी लेएंग और बीकी और इपक्टारएंग अुछ इसाज पोबच्चारएंग पूबच्टारी कि और विल्मुछारी तीक्याने सब्सक्राइंग आफ विल्मुछाराएंगा नाहिंगी हुगगगग विल्टाइंग सेथे जिरूता हैं इनकी फील्ड प्लेस्मेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्रव्यू रचा रखी है हवर में खेल दिया है और गैप में भी चार रन बल्ले बास पूरे नियंत रन में थे वहाँ चलिए देखते हैं कि अगली गैन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी या जवाब शौर्ट एक पल में लगा कि गैन बल्ले से लगी और दूसरे ही पल में बाउंडरी के उस पार चार रन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है गैप में खेल दिया है यहाँ और यह चार रन बोलर्स को अपनी लाइन का ध्यान रखना होगा और यह शॉट बस एक रन ही निकाल पाए बहुत ही जोरदार अपीर लेकिन अंपायर का इशारा नॉट आउट बोलर को अपनी लाइन एन लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ यह वाइड होगी भाईया चलिए दुबारा डालिए गेंड फील्डर पॉइंट पे लगाया गया है ओ बैतरीन टाइमिंग और गेंड सीमा रखा के पार चार रन दूसरे छोर से तेज गदी के गेंड बस को लाया गया है बल्लेबाज अपनी पहली गेंड की तैयारी करते हुए नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद अच्छा शोट लेकिन सिंगल ही मिलेगा बहुती निराश लग रहे हैं यही एक चीज बिलकुल नहीं चाहेंगे रन आउट अगर में खेल दिया है और जैप में भी चाजन बल्लेबास पूरे नियंतरन में थे वहां यह है जो बाउंडरी से इश्क फरमाते हैं यह बात विपक्षी टिंग को बखू भी मालूम है बल्ले के एक दम बीट से शॉट को मारा जबरदस्थ शॉट दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चका मार देंगे बिल्कुल चक्मा खा गए हैं वहां रंडरी बढ़ानी की कोशिश में काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में थी गेंद उठा दिया है छे रं जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई संदेह नहीं था कि ये छे रं है ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी गेंद की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहां कि निराश लग रहे है वहां मेरी माने तो अपने आप को खुश किसमत समझें जो अब भी फ्रीज पर ही खड़े है उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका हूप शॉट लगाया बल्लेबाज ने पूरी तरह से चुप गए बढ़िया बोलिंग बहुत ही बढ़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे पावर प्ले की समापती और अब फिल्डिंग टीम दो से अधिक फिल्डर्स को सर्कल के बाहर रख सकते हैं गेंद की लाइन लेंग्ध को समझ के खेलना होगा यहां बल्लेबास को कोई आडिया नहीं था उस गेंद के बारे में शांदार गेंद बाजी पूरी ताकत लगा दी इस शांट में बल्ले बाज में छे रान क्या इनके तरकश में से एक और चौक का निकल सकता है चलिए देखते हैं यह बढ़िया रनिंग अद्भूत रनिंग ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है खतरनाग गेंद और सीधा बल्ले बास के शरीप पे लगी जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा खेलने की कोशिश और पुरी तरा चुप बोलर को अपनी लाइन एंड लेंद सटीक रखनी होगी इस फिल्ड के साथ गेंद बास बल्ले बास के दिमाग को पढ़ रहा है और उनकी योजनों पर पानी फिरे जा रहा है यह देखो बल्ले बास का रौदर रूप उसे मानुमे की गेंद का क्या हश्र करना है बहुत लें में नजर आ रहे हैं बहुती खुब सूर्टी से मारा है इस शाट कोड़ इस शाट को पड़ा भी है और जड़ा भी है बड़ी आस्ट्रूप जब फुल फ्लो में खेलते हैं तब इनकी बल्ले बाजी देखने लाइक होती है और ये छे रन लगता है धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे हैं बल्ले पास यहाँ अब पता नहीं भाईया ये गिन कहा जाएगी मेरा मानना है आउट है भैतरी इन फील्डेंगा मुझारा ख्षेत रक्षक द्वारा बल्ले बास पावेलियन की ओर जाते हुए हताश निराश उदास कैच आउट हो जाओ बोल्ड हो जाओ लेकिन रन आउट कभी मत होना अक्सर देखा गया है के रन आउट मैच की परिस्तिती बदल देती है बल्ले बास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए हवा में उठा दिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्ले बास ये सही धंग से नहीं खेला है और फील्डर पकड़ लेंगे इसको निराश होकर पैवलियन के तरफ लटते हुए कप्तान ने अतिरिक सुरक्षा के लिए डी पॉइंट लगाया है पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई की है फ्वास बोलर्स की इनों ने अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए दिखते हैं टीवी अंपायर क्या कहते हैं इस रन की यहां कोई अवशक्ता नहीं थी क्या वो समय पे पहुँच पाएंगे बड़िया पिकपें त्रो चलिए देखते हैं थर्ड इंपायर का डिसिजन और बल्ले बाज राहत की सांस लेते हुए नॉट आउट इनकी धीमी गति की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्स हो सकती है नजाकत से खेर दिया है सिंगल के विए बाटिंग टीम अच्छा रन रेट मेंटेन करते हुए यह तो तौफे में दी गई गेन थी और बले बाज बिलकुल भी नहीं चुके अजारे टौब यह जापकी अजारे लिए खेज़ लिए यह जारे लिए यह तो नहीं जारे लिए यह विए यह यह बोलर को अपनी लाइन एन लेंद्स सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बल्लेबास पूरी तरह से चुप गए बढ़िया बोलिंग टारेक्ट हेट और अमपायर ने उंगली उपर करी बल्लेबास पवेलियन की ओर जाते हुए हताश निराश उदास ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है खेम दिया है गाप में और ये एक रान बहुत ही अच्छा अर्दशा तक काफी दिनों से ये फॉर्म में नहीं चल रहे थे पर आज ये बहुत अच्छा महसूस कर रहे हुँगे बल्लेबास अपनी पहली गेंग की तैयारी करते हुए बल्लेबास तेजी से और असानी से मिला दो रहनी बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रहनी मिट्वीन द विकेट्स बहुत अच्छी रुनिंग बिट्वीन द विकेट्स बॉलर ने तो बल्लेबास को वापसी का रास्ता दिखा दिया फील्डिंग में परिवर्तन समझ नहीं आया हमें क्या करना चाहते थे बल्लेबास इन्हें वापस पविलियन लॉटना पड़ेगा बॉलिंग में परिवर्तन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां बल्लेबास नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार डारेक्ट हिट फील्डर का और एक बहुत ही महत पूर्ण विकेट एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर मौझूद बल्लेबास को अपनी ड्राइफ सम्हाल के खेलनी होगी इसे अंग्रेजी में कहते हैं बुल्जाई जबरदस्ट फील्डरिंग बल्लेबास पवेलियन की ओर जाते हुए अताश धिराश उदास बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए चुरा लिया है एक राइफ बड़िया रनिंग बिट्रीन दे विकेट्स इस विकेट्स ने बड़ा अच्छा खेल दिखाया है थोड़ा बहुत गेंद बाजों के लिए भी था और अच्छे शॉट लगाने के लिए भी डारेक्ट हिट फील्डर का और एक बहुत ही महत पूर्ण विकेट्स पवेलियन का लंबा रास्ता तैय करना पड़ेगा बल्ले बाज को आप दोनों बल्ले बाजों ने यहां एक पल के लिए भी रन रेट को अपने काबू से बाहर जाने नहीं दिया है बहुत ही खुबसूरत बैटिंग अच्छा शोट खेला सिंगल के लिए बाटिंग टीम अच्छा रन रेट मेंटेन करते हुए नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए दूसरे च्छोर से स्पिनर का अगमन बोलर को अपनी लाइन एन लेंद्स सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ दूरन का कॉल रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उंदर है ये दोने बल्ले बाजों के बीच गेंद्वाज और बल्ले बाज की बीच में गर्मा गर्मी गेंद्वाज कुछ कहते हुए बल्ले बाज को और वो कहते हैं जाओ अपनी बॉलिंग कराओ बल्ले बाज को कोई आइडिया नहीं था उस गेंद्वाज के बारे में शंतान गेंद्वाजी बढ़िया रणिंग दोनों बल्लेबाजों की विकेट के बीच ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्लेबाज को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बहुत ही बढ़िया धंसे खेला सिंगल के लिए जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा भैलारान तेजी से लेते हुए खुद कुशी करने के तमन्ना थी यहाँ पे खराब रनिंग और दूसरे शोर पे भी तेज गेनबास को ही लाया जा रहा है क्या मैच देखने का अवसर प्राप्त हुआ है आज स्टेडियम खचाखच बरी हुई और मैच अपने आखरी ओवर तक जाती हुई यह लगा हवाई शोर्ट खुद सूर्थी से लगाया यह चुरिंदा शोर्ट्स बहुत ही बैतरीन खेलते हैं फील्डिंग में परिवर्दन बॉलर्स को अपनी लाइन का ध्यान रखना होगा हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए खेल ले की कोशिश अब पूरी तरह चुए मेराश लग रहे हैं मेरी मानिये तो मैं आपको फुश्किस मत समझें जो बीग वीस पे ही खड़े हैं वही अगे लाइन में जज़ कर बैठे बल्ले बास दोनों ही खेमोगा प्लेयर आपस में एक बुसरे का हाथ मिलाते हुए और द्रसिंग रूम की तरफ जाते हुए कि अज़ लाइना बास करेजें लगार की कि ज़को बास करते हैं तो सम्सेंट की तोप फुश्किटर समय जह लुए तोबुश्कितर बास कर के लिए